सुबह चाय की जगह ये पी लो, घुटनों की ग्रीस दोबारा बन जाएगी। थायराइड, मोटापा, यूरिन इन्फेक्शन, तलवों में जलन, डाइबिटीज रोग, कोलेस्ट्रोल, हाई बीपी जैसे 80 बड़े-बड़े रोग हो जाएंगे बिल्कुल जड़ से खत्म। नमस्कार दोस्तों, दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे चमत्कारी नुस्खे को बनाकर दिखाऊंगा जिसको आप अपने घर पर यदि बनाएंगे तो आपको महज पाँच मिनट लगेंगे और पाँच मिनट का ये नुस्खा आपके शरीर की 80 बड़ी-बड़ी बीमारियों का इलाज है और आपके शरीर को बिल्कुल निरोगी बनाने का काम करेगा। आपके शरीर को बहुत सारी बीमारियों से बचाने का काम करेगा। दोस्तों आज की इस वीडियो की जो हमारी मुख्य सामग्री है वह है दोस्तों धनिया। और दोस्तों धनिया खाने के फायदे कौन नहीं जानता। धनिए की तासीर ठंडी होती है। धनिया थायराइड की बीमारी का एक कारगर इलाज है। यदि आपको थायराइड की समस्या है तो आपको धनिए का सेवन जरूर करना चाहिए। यदि आप अपने चेहरे पर ग्लो लाना चाहते हैं और आपके शरीर के सारे खून को साफ करना चाहते हैं तब भी आपको इस धनिए का हर रोज सेवन करना चाहिए। लेकिन धनिए का सेवन आपको हमारे द्वारा बताई गई विधि से करेंगे तब आपको अधिक फायदा होगा। दोस्तों ये धनिया आपके पेट की चर्बी को मक्खन की तरह पिघला कर रख देगा, आपके पाचन को मजबूत करेगा, आपके पेट के रोगों का इलाज करेगा। यदि आपको भी बार-बार यूरिन आने की समस्या है या यूरिन इन्फेक्शन आपको रहता है दोस्तों, तब भी आपको इस नुस्खे का सेवन करना चाहिए, इस ड्रिंक का सेवन करना चाहिए, क्योंकि ये आपकी बार-बार पेशाब आने की समस्या का इलाज करेगा, यूरिन इन्फेक्शन को दूर करेगा। यदि आपके पेट में गर्मी है और पेट में गर्मी के कारण आपको तलवों में जलन की समस्या है तब भी आपको ठंडक देने वाली इस चीज धनिए का सेवन करना चाहिए। इससे आपकी पेट की गर्मी शांत होगी, जिससे कि आपको तलवों में जलन की समस्या नहीं होगी। यदि आपको डाइबिटीज है और डाइबिटीज के कॉम्प्लिकेशन का आपको डर रहता है तब भी आप इस नुस्खे का सेवन कर सकते हैं। इस नुस्खे के सेवन से आपके डाइबिटीज की समस्या दूर होगी, आपके डाइबिटीज को कंट्रोल करने में भी ये नुस्खा आपकी मदद करेगा, साथ में इस बीमारी के कॉम्प्लिकेशन से भी बचा कर रखेगा। कोलेस्ट्रोल और दिल की बीमारियों का भी एक कारगर इलाज है। वैसे भी यदि हमें कोलेस्ट्रोल की कोई समस्या नहीं होगी तब हमें heart attack, हार्ट ब्लॉकेज जैसी बीमारियों का सामना नहीं करना पड़ता और इस धनिए का सेवन करके आप इन सब बीमारियों से बचे रहते हैं। तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं कि आपने इस धनिए का सेवन करना कैसे है। दोस्तों आपने ये सूखे धनिए के बीज लेने हैं, जैसे कि ये मैं ले रहा हूं, आपने भी दोस्तों ऐसे ही लेने हैं। दोस्तों अब आपने क्या करना है, इन धनिए के बीजों का एक चम्मच लेकर एक गिलास पानी में उबालना है। जैसे कि ये हमने एक गिलास पानी आग पर रखा, आपने भी ऐसे ही रखना है और उसमें एक चम्मच धनिए के बीजों का डाल देना है और इस पानी को उबलने देना है। दोस्तों आपने इस पानी को तब तक उबालना है जब तक कि आपका ये पानी उबल उबल कर एक गिलास लिया था एक कप न रह जाए। और जब यह पानी उबल उबल कर एक कप रह जाए तो दोस्तों आपने आग से नीचे इसको उतार लेना है और इसका ऐसे ही आपने प्लेन सेवन करना है। यदि आप स्वाद के लिए इसमें शहद मिलाना चाहें तो आग से नीचे उतार के इसमें शहद का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन यदि आप प्लेन सेवन करेंगे तो आपको अधिक फायदा होगा। और यदि आपको डाइबिटीज है तब आपको इसका प्लेन ही सेवन करना है, इसमें शहद या कोई भी और मीठा नहीं मिलाना है। और दोस्तों आपने इसका सेवन करना है सुबह बेड टी की जगह, सुबह वाली चाय की जगह। और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तो दोस्तों आप देखिएगा कि आपके शरीर की 80 बड़ी बड़ी बीमारियों का इलाज हो जाएगा, आपका शरीर बिल्कुल निरोगी बनना शुरू हो जाएगा और आप इन डॉक्टरों के चक्कर लगाने से बच जाएंगे। बड़ी बड़ी बीमारियों का आप अपने घर पर ही इलाज कर सकते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो प्लीज़ Subscribe कर लीजिए। इसके साथ में जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाइए और इसका सेवन कीजिए और अपने शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दीजिए। धन्यवाद दोस्तों।